हेलो माँ, मैं राजू बोल रहा हूँ। कैसी हो माँ? मैं ठीक हूँ। बेटे तुम और बहू दोनों कैसे हो? हम दोनों भी ठीक हैं। माँ, अच्छा सुनो माँ, मैं अगले महीने इंडिया आ रहा हूँ, तुम्हें लेने क्या? हाँ माँ, हम सब साथ ही रहेंगे। हेलो, सुन रही हो माँ? हाँ हाँ बेटे। बूढ़ी आंखों से खुशी की अश्रुधारा बह निकली। बेटे और बहू का प्यार नस नस में दौड़ने लगा। राजू आया और कहा कि माँ, हमें जल्दी ही वापस जाना है, इसलिए जो भी रुपया पैसा किसी से लेना है वो लेकर रख लो। तब तक मैं किसी प्रॉपर्टी डीलर से मकान की बात करता हूं। मकान? हाँ माँ, अब ये मकान बेचना पड़ेगा, वरना कौन इसकी देखभाल करेगा। राजू ने टैक्सी मंगवा ली। एयरपोर्ट पहुंचकर राजू ने कहा, माँ तुम यहां बैठो, मैं अंदर जाकर टिकट और वीजा का काम निपटा लेता हूं। ठीक है बेटे। काफी समय बीत चुका था, लेकिन बेटा अभी तक बाहर नहीं आया था। माँ जी, किससे मिलना है? एक कर्मचारी ने पूछा। मेरा बेटा अंदर गया था टिकट लेने, वो मुझे अमेरिका लेकर जा रहा है। माँ ने घबराकर कहा, लेकिन अंदर तो कोई पैसेंजर नहीं है, अमेरिका जाने वाली फ्लाइट तो दोपहर में ही चली गई। क्या? बूढ़ी माँ की आंखों से आंसुओं का सैलाब फूट पड़ा। फूट पड़ा। बूढ़ी माँ का रोम रोम कांप उठा। फिर कर्मचारी ने माँ को किसी तरह वृद्धाश्रम पहुंचाया।